जय हिंद guys, welcome to online benchers by Exampur and I am Nitin Mishra, your English educator. How are you all? कैसे हैं आप सभी? Do let me know in the chat box. मुझे चैट बॉक्स में ज़रूर बताएं। सो गाइज, आप सभी जानते हैं, जैसा कि आपके एग्जाम पैटर्न को अगर हम ध्यान में रखें, आपके एग्जाम पैटर्न को केंद्र में रखते हुए जो vocab अगर हम सोचें तो ना केवल synonyms एंड antonyms, idioms भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हैं हमारे एग्जाम के। और आइए आज की क्लास को हम ईडियम ओरिएंटेड बनाते हैं, कुछ अच्छे बेहतरीन और एग्जाम आस्क्ड ईडियम को डिस्कस करते हैं। तो गाइज, आप आज के session में बहुत सारे ईडियम सीखने वाले हैं, तो जल्दी से session को शेयर कर दें और लाइक करना ना भूलें। तो गाइज, आप सभी जानते हैं इस session में हम आपके साथ आज vocab डिस्कस कर रहे हैं। This is the daily vocab show, जहां पर हम आपके साथ Vocabulary डिस्कस करते हैं। तो गाइज, ये जो Vocabulary हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, ये आपके परीक्षा में पूछे गए प्रश्न। एक बार डायरेक्शन देख लेते हैं, क्या डायरेक्शन कह रहा है। डायरेक्शन बेटा आपको पहले यहाँ पर देख लेते हैं। डायरेक्शन कह रहा है कि give given below are some idioms and phrases followed by four alternatives. Meanings to each, choose the response ABCD which is best appropriate expression and mark your response in the answer sheet. This is what you know entire the question जो आपके एग्जाम में पूछा गया था। अब बात करते हैं सर, वो जो क्वेश्चंस हमारे परीक्षा में पूछे गए थे वो क्या थे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है ईडियम के रूप में, that is get the jitters. आपको बताना है गेट द जीटर्स ईडियम का क्या मीनिंग पॉसिबल है। आप जब भी किसी ईडियम को सॉल्व करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले उसे विजुअलाइज करना होगा। That will be the best way to solve a idiom और an idiomatic expression. So guys, जब भी आप किसी ईडियम को सॉल्व कर रहे हो, जैसा कि मैंने आपसे बताया, आप उसे एक बार विजुअलाइज करें। गाइज, गेट द जीटर्स का मतलब है जब आप किसी को जीटर्स दे रहे हैं, मतलब आप उसे प्रताड़ित कर रहे हैं। जब आप उसे प्रताड़ित करेंगे, ऑब्वियसली सामने वाला क्या होगा, एंग्जियस होगा, यस और नो। तो गाइज, फीलिंग हैप्पी तो वेरी एक्सट्रीम पॉजिटिव मीनिंग है, वर्ड है, will not be the answer.
स्टैमरिंग आप जानते हैं स्टैमर का मतलब होता है हकलाना and will not be the answer for the idiomatic expression get the jitters. Feeling exposed, feeling exposed का मतलब है जब आपका राज खुल जाए, सो ये भी आंसर नहीं हो सकता। गेट द जिटर्स का मतलब है जब आप प्रताड़ित हो तो आप क्या करेंगे, आप फीलिंग एंग्जियस करेंगे और इस तरीके से करेक्ट आंसर हो जाएगा option choice number A. So याद रखिएगा गेट द जिटर्स का तात्पर्य होता है, गेट द जिटर्स का मीनिंग होता है फीलिंग एंग्जियस। आशा है आप समझ गए होंगे, आशा है बेटा आप समझ गए होंगे। आते हैं अगले वर्ड पर, अगला वर्ड यहां पे डिस्कस करते हैं and that is French leave. एक और ईडियम बेटा फ्रेंच लीव, आपको बताना है फ्रेंच लीव का मतलब क्या होता है। ऑप्शंस हमारे पास हैं ए, बी, सी और डी। सॉल्व करने का तरीका वही पुराना, विजुअलाइज करो, इमेजिन करो, चित्रित वर्णन सोचने या देखने की कोशिश करो, शब्दों को समझने की कोशिश करो, आंसर खुद ब खुद चल के आपके पास आएगा। French leave, what do you mean by French leave? आप इमेजिन करो कि आप अपने स्कूल या कॉलेज में हो, आप अपने स्कूल या कॉलेज में हो और आपने अपने शिक्षक को, अपने टीचर को, अपने प्रिंसिपल को, वार्ड वार्डन को कुछ बताए बिना, बिना जानकारी दिए, आपने बिना आज्ञा मांगे, आप बस फ्रेंच लीव कर गए, मतलब आप बिना परमिशन के एब्सेंट कर दिया। कई बार आपने स्कूल बंक किया होगा, पेरेंट्स को बताते हैं स्कूल जा रहे हैं, टीचर सोचते हैं स्कूल आ रहे हैं, लेकिन बच्चे बीच में बंक कर देते हैं स्कूल को। यस और नो? आपने जो ये बंक किया है ना, आपने इसकी परमिशन नहीं ली थी किसी से कि सर मैं नहीं आऊंगा, मम्मी मैं घर से निकलूंगा पर मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। दरअसल ये बिना यू नो परमिटेड एक लीव है जो आपने आ, मांगी या कर ली या ले ली। That is French leave, absent from work without asking for you know permission. So guys this is how correct answer will be. अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे फ्रेंच का तो कोई मतलब है नहीं, इस जगह पर फ्रेंच का तो तात्पर्य है नहीं, तो ए तो आंसर हो नहीं सकता किसी भी हालत में। Asking for permission before leaving you know work नहीं, work for permission to get leave definitely not, absent from work without asking for permission yes exactly. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बेटा? डी। आशा है आपको समझ आया होगा। और आप चूंकि अपने एग्जाम को अगर फोकस करो तो आप इस प्रकार के यू नो vocab की क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जरूर करना, परीक्षा में आपको बहुत मदद मिलने वाली है। तो आशा करता हूं आपको ये ईडियम भी भली भांति समझ आया होगा, फ्रेंच लीव, जिसका मतलब है absent from work without permission. इसमें फ्रेंच भाषा बोलकर परमिशन मांगने की कोई आवश्यकता नहीं है, अतः ए ऑप्शन आंसर नहीं हो सकता।
सो गाइस, बारी है आपको एक और क्वेश्चन के साथ you know कुछ नए ईडियम को सीखने की, that is take a stand. आपने कभी ना कभी किसी ना किसी के लिए या आपके लिए कभी ना कभी किसी ना किसी ने स्टैंड जरूर लिया होगा। क्या आप बता सकते हैं टेक अ स्टैंड का मीनिंग क्या होगा? I am waiting for your comments in the chat box. Guys please answer करें, टेक अ स्टैंड का आपको मीनिंग क्या लगता है? टेक अ स्टैंड का आपको मीनिंग क्या लगता है? टेक अ स्टैंड का मतलब है कि कोई, जैसे आप अगर बिग बॉस देखते हो, that will be one of the best example you know for this idiom. अगर कोई एक व्यक्ति अपनी you know बात रखता है और बहुत सारे लोग उसकी बात से विपरीत बातें करते हैं या विरुद्ध हो जाते हैं, और आप यदि उस व्यक्ति का साथ देना चाहते हैं, उसको बल देना चाहते हैं, आप उसका मित्र हैं और अपना मित्र का संबंध आप निभाना चाहते हैं, तो आप उसके साथ जाएँगे और पब्लिकली उसकी बात का यानी उसका पक्ष रखने की कोशिश करेंगे। So take a stand basically means to publicly express an opinion about something. जब आप अपना ओपिनियन यानी किसी का पक्ष जब आप पब्लिकली ले रखते हैं, छुपा छुपी नहीं, सामने आकर आप कहते हैं कि हाँ मैं इस व्यक्ति के पक्ष में हूं, यानी आपने उसका स्टैंड लिया, यानी आपने उसकी बात पे बल दिया। ओके, तो गाइस इस तरीके से आप देख सकते हैं ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे सारे के सारे। करेक्ट आंसर होगा option A. To publicly express an opinion about something is to take a stand. To make a stand for one to sit, बैठने के लिए स्टैंड बनाना आंसर नहीं होगा। To be firm on your work answer नहीं होगा। To be part of the work will not be answer the question as well. Take a stand का मतलब क्या है? आपने कोई बात सुनी, आपने पब्लिकली आकर उसका पक्ष लिया, उसका साइड लिया, उसकी बात में अपनी बात मिलाई, आवाज में आवाज मिलाई, इसी को कहते हैं टेक अ स्टैंड। क्लियर है गाइस? चलो let us move further and uh, let's talk about another question which is cut and run. Cut and run. Can you guess what exactly cut and run means? Guys, can you please take a small intelligent guess what cut and run basically means? देखो, कट एंड रन का वास्तविक मतलब क्या होता है? गाइज uh, आप एक इमेजिन करो सिचुएशन जहां पर आपको uh, रस्सी से बांधा गया है कमरे के अंदर और कमरे में लग गई है आग। एंड जब आप देखोगे यार कमरे में आग लगी है, मैं बंधा हुआ हूं, रस्सी मैं खोल रहा हूं, खुल नहीं रही है, अगर मैंने देरी की तो इस आग की चपेट में मैं भी आ जाऊंगा। तो आप क्या करेंगे? रस्सी को काटेंगे और तुरंत भागेंगे। यस और नो? या दूसरे एग्जाम्पल में आप इसे खतरों के खिलाड़ी का एक टेलीविजन में शो आता है, उसका भी एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। अ, कई बार ऐसा होता है कि पार्टनर स्टंट्स होते हैं, दोनों को पानी में डुबो दिया जाता है, लेकिन दूसरे पार्टनर की मदद करने की स्थिति में आने से पहले ही कई, अ, you know participants का दम घुटने लगता है और वो अपने आप को किसी भी तरीके से बचाने की कोशिश करते हैं। कट एंड रन का बेसिक मीनिंग है to avoid a difficult situation by leaving suddenly. आप यदि किसी विपदा, विपत्ति या कठिनाई से भरे समय को आप यदि सामना नहीं कर सकते हैं तो आपने क्या किया, आप उस स्थिति को छोड़कर आगे बढ़ गए, क्योंकि आप उसको फेस नहीं कर सकते। तो when you quit a difficult situation suddenly in order to you know not be competent to face the situation, to avoid a difficult situation by leaving suddenly, आप इसे कहते हैं cut and run. Yes और नो? कट एंड रन का मतलब है आपने डिफिकल्ट सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए उस स्थिति को छोड़ दिया। क्लियर है सभी को? डाउट है किसी को? चलो बाकी ऑप्शन क्या है जरा देख लो गाइस। बी ऑप्शन कह रहा है to avoid an event suddenly. Event को छोड़ना is not the appropriate thing. To meet some danger suddenly, not at all. To ask for sudden meeting, no. Cut and run means to avoid a difficult situation by leaving suddenly. Hope and expect guys आपको समझ आया होगा। If you are facing any kind of issue or doubt, do ask me in the chat box. Guys, cut and cut the cord, एक और वो आपका ईडियम आया, जैसे अभी आपने देखा cut and run, same expression आप देख सकते हैं with slightly changes. Cut the cord, what do you mean by cut the cord? Guys, what do you mean by cut the cord? Please do let me know in the chat box. Cut the cord का मीनिंग आपको क्या लगता है? एंड जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं आपको क्या लगता है कट द कॉर्ड की मीनिंग क्या होगी। कट द कॉर्ड का मतलब है डिपेंडेंसी को खत्म करना, याद रखना। अ, आप इसको कैसे इमेजिन कर सकते हैं? आपको, अ, अगर आप सभी पढ़े लिखे हैं, आप सभी समझदार हैं, एजुकेटेड है बेटा, बातों का अर्थ मत बदलना। दरअसल जब बात आती है विजुअलाइजेशन की ना, तो शायद हम सभी के अनुभव अलग-अलग हैं, हम सभी सभी का जो, अ, सोचने का तरीका है वो अलग-अलग है। मैं जो बात सोच पा रहा हूं वो थोड़ी सेंसिटिव है। आप एक स्थिति इमेजिन करो एक मां है, अब चाहे वो मनुष्य हो या कोई जंतु हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब उसने अपना बेबी डिलीवर किया तो आप सभी जानते हैं कि नाभि से एक you know पोषण के लिए एक तार, एक नस you know मां के शरीर से जा मिलती है और डॉक्टर उसे क्या करते हैं, काट देते हैं। आप बस उस सिचुएशन को इमेजिन करो। यदि आप ऐसा कर पा रहे हैं तो आप इस ईडियम को शत प्रतिशत सीख पाएंगे। आप बताओ, वो जो बच्चे की नाभि से मां को जोड़ने वाली पोषण तत्व बच्चे तक पहुंचाने वाली जो नस है, जो नली है, जो कॉर्ड है, आखिर वो क्यों होती है? क्योंकि बच्चा अपने पोषण के लिए, अपने भोजन के लिए, यानी अपने जिंदा रहने की जरूरतों के लिए मां पर पूरी तरीके से निर्भर रहता है। अगर आपने उस तार को काट दिया, इसका मतलब है आपने यह तय किया कि अब ये बच्चा मां पर निर्भर नहीं है, ये बच्चा अपनी खुद की भोजन की आवश्यकताएं खुद पूरी करेगा। यस और नो? तो बेटा वही चीज यहां पर है। कट द कॉर्ड का मतलब है when you cut the dependency upon somebody and you uh, try to be independent by yourself is the idiom cut the cord. आशा है एक भी आप ईडियम भूल नहीं पाओगे बेटा। देखो यही कठिन है, शब्दों को पढ़ाना आम बात है, परंतु शब्दों को सही दृष्टिकोण से आपके सामने रखना is a matter of you know a part of practice, a part of intelligence. I am trying my level best. आप देखो कट द कॉर्ड का अर्थ समझने के बाद चार ऑप्शन है, choose wisely. To stop needing your parents for money, probably. To stop needing someone else look after you and start acting, नहीं बेटा, आप यहां पे देख सकते हो स्टार्ट एक्टिंग सबसे you know एक मैं कहूंगा रॉन्ग सेंस, सेंस देगा यहां पर अगर आप देखें तो। uh, नहीं, स्टार्ट एक्टिंग इंडिपेंडेंटली है, yes it can go well. B कह रहा है to be safe on your own, नहीं, not at all. To be married person, not at all. तो ये दो ऑप्शन तो बिल्कुल चले गए, बच गए ए और बी। ए पढ़ लो और बी पढ़ लो। To stop needing your parents for money, यहां पर केवल और केवल साधारण तरीके से पिता माता यानी आ, आ, आपके अभिभावक यानी पेरेंट्स की बात कर गया, जो कि एक्सट्रीम है। आप केवल माता पिता के सेंस में नहीं, आप ओवरऑल सेंस में बात करेंगे तो आप बोलेंगे to stop needing someone else, आपके अलावा कोई भी, टू लुक आफ्टर जो आपकी देखभाल करे, and you start acting independently, और आप सोचते हैं कि अब तो मैं खुद अपनी आजीविका खुद पूरी करूंगा, एंड uh, आप इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं। So this is how that you do. तो गाइस करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन चॉइस नंबर बी। आप ये बात समझो कि मैंने ए के स्थान पर बी क्यों चुना, क्योंकि ए में कह रहा है स्पष्ट रूप से केवल पेरेंट्स, हम केवल पेरेंट्स की बात नहीं करें, ये इडियम केवल माता पिता पर आधारित नहीं है। कट द कॉर्ड का मतलब है आप ये कहना चाहते हैं कि अब मैं किसी पर निर्भर नहीं, अब मैं खुद का पालन पोषण खुद करूंगा। आप इंडिपेंडेंट होने की कोशिश करते हैं। अगर आप इसे अपने वर्तमान स्थिति से रिलेट करना चाहते हैं तो आप देखो, जब आपने पहली बार कोई नौकरी की होगी, चाहे वो पार्ट टाइम जॉब ही क्यों ना हो, आपके अंदर का स्वाभिमान कहता है कि भाई अब मैं पापा से पैसे नहीं लूंगा, अपनी खर्च मैं खुद चलाऊंगा। यानी आपने अपने माता पिता से डिपेंडेंसी का तार काटा, जैसे तैसे आप अपना काम खुद चला रहे हैं, आप इंडिपेंडेंट होने की कोशिश कर रहे हैं। फिलहाल ज्यादा समय दे दिया, क्षमा करना बेटा, इंपॉर्टेंट Vocabulary थी, आगे बढ़ता हूं। अगला गाइस वर्ड है that is idiom cupboard love. What do you mean by cupboard love? एक अच्छा इडियम है बेटा कबर्ड लव। आपको बताना है क्या पॉसिबल मीनिंग हो सकती है। मीनिंग को छोड़ो, पहले इमेजिन करो, पहले इसे विजुअलाइज करो। कबर्ड लव को आप कैसे समझना चाहोगे? जब आपने ये वर्ड सुना आपको क्या इमेजिन हुआ? Cupboard love, what do you mean by this? यहां पर एक छोटी सी आप यहां पर चेंजेस देख रहे हो बेटा, ये ए ऑप्शन है, ये सी ऑप्शन है और बी ऑप्शन आपका यहां पर गिवन है। तो प्लीज जल्दी से आंसर करो और बताओ कबर्ड लव का आप मीनिंग क्या समझ पा रहे हो, इमेजिन करो और मुझे बताओ। तो देखो गाइस, कबर्ड लव का मतलब होता है कि ऑप्शन पहले पढ़ लो। इनोसेंट लव एक ऑप्शन आ रहा है, loving to be free of all conditions एक वर्ड आ रहा है, लविंग द कपबोर्ड्स आ रहा है। अब बताओ कपबोर्ड्स क्या एक सीधा सा मीनिंग आंसर होगा? नहीं, पहले इसको निकालो। क्यों? ईडियम का जो एक लिटरेट वर्ड होता है ना, जिसको आप कहते हैं सुअक्षर वर्ड, जैसा उसमें लिखा गया एग्जैक्ट वही मीनिंग तो कभी नहीं होती है। ईडियम्स या फ्रेजेस हमेशा आपको डिराइव्ड मीनिंग देता है, स अक्षर वर्ड आपकी कभी मीनिंग नहीं हो सकती। तो पहले आप इस बी ऑप्शन को डिनाई कर सकते हो और बच गए तीन option. Loving someone to get something from the person. Cupboard love का मतलब होता है जब आप किसी से मतलब का प्यार करते हो। कैसे? अब देखो गाइस, बेसिकली आपने एक अलमारी रखी है, है ना, और आप उस अलमारी में अपने किचन के बेस्ट यूटेंसिल्स आप उसमें रखते हो और आप उसे बहुत केयर से रखते हो। बेसिकली आप अलमारी की केयर नहीं कर रहे हो, you don't have value for that cupboard. आप जो वैल्यू दे रहे हो, आप उस वैल्यू को दे रहे हो जो यूटेंसिल्स, जो महंगे बर्तन आपने उसके अंदर रखे हैं, पर you pretend as if that अलमारी, that cupboard is you know best costly thing for you जिसकी आप टेक केयर कर रहे हो। तो आप कह सकते हो कपबोर्ड लव का वास्तविक वास्तविक मतलब है कि आपने जो प्यार दिखाया है दरअसल उसके पीछे आपका मतलब कुछ और है, यानी loving someone to get something from the person. अगर आप इसको और दूसरे तरीके से इमेजिन करना चाहते हैं तो आपने देखा होगा जब घर पे आपको कोई मेहमान आते हैं तो आप उन मेहमानों को समान ट्रीटमेंट नहीं देते हैं। आप किसी मेहमान को you know केवल पानी पूछेंगे और किसी को चाय नाश्ता पूछेंगे और किसी को हो सकता है डिनर तक पूछ लें। यानी ये डिपेंड करता है कि आप किसके साथ कैसा व्यवहारित होना चाहते हैं। वापस आ जाओ ईडियम पर, loving someone to get something from the person, यानी आपने अपने मतलब के लिए जब किसी से प्यार की या उसको अपनाया या उसको अपना माना या उसे प्रेम व्यवहार रखा, for the return, for the you know sense of return, that is called cupboard love. आशा है आपको समझ आया होगा। कोई डाउट है तो प्लीज मुझे पूछ लेना। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option choice number one. Innocent love कह नहीं सकते, loving to be free for all conditions is not something जो ये ईडियम एक्सप्रेस कर रहा है। आगे बढ़ते हैं गाइस, अगला अनदर ईडियम है। आप प्लीज इस ईडियम को ध्यान से देखो और समझने की कोशिश करो। अगेन मैं आपसे कहूंगा विजुअलाइज करना है। Around the corner, okay, around the corner, ये है C O R N E R, don't take it as M, this is C O R corner, okay. And around the corner का मतलब क्या है? A B C D option आपके पास है, आप इसे रीड आउट करो और मुझे बताओ what do you think about this idiom around the corner. Around the corner का मतलब आपको क्या लगता है बेटा? Okay, thank you. Around the corner का मतलब है गाइस, मान लो कोई एक आ, समय है, है ना, अराउंड द कॉर्नर का मतलब है, कॉर्नर का मतलब होता है जहां पर मार्जिन खत्म होती है। जैसे अगर आप किसी घर के कॉर्नर में आ गए, रूम के कॉर्नर पे आ गए, तो कॉर्नर का मतलब क्या है? कॉर्नर का मतलब है जहां सीमा खत्म हो रही हो, है ना, जहां सीमा खत्म हो रही हो, जहां सीमा खत्म हो रही हो उसके चारों ओर। अब देखो जब सीमा खत्म हो रही है और उसके चारों ओर की आप बात कर रहे हैं तो इसका मतलब निकलेगा a thing which is at the end of the corner, नहीं, an event which is going to happen soon, यानी कि समय खत्म होने वाला है, अब कार्य, इवेंट, स्थिति, परीक्षा शुरू होने वाली। अराउंड द कॉर्नर मतलब काम शुरू होने वाला है, समय सीमा वेट करने की समाप्त हुई। Correct answer is B. An event that corner someone, no. An event that happens in the corner, no. The correct answer is around the corner का मतलब है समय सीमा जहां खत्म हो रही है उसी के आसपास का समय, मतलब ऐसा समय जिसमें कोई कार्य बस अब बस शुरू होने वाला है, अराउंड द कॉर्नर।
मेरी आशा है गाइज आप सभी को ये समझ आया होगा। कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो, प्लीज आप मुझसे जरूर पूछे बेटा। Thank you so much. आगे बढ़ते हैं गाइज, अगला क्वेश्चन आपके सामने, that is question 28, with heavy heart. आपको बताना है विद हैवी हार्ट का मतलब क्या होता है। जब जब आप मायूस हुए होंगे आपका मन भारी हुआ होगा, है ना, किसी का शोक सुन के, आपके साथ कोई आकस्मिक घटना घट गई उसकी वजह से। हैवी हार्ट का मतलब है दिल भारी हो जाना। अब आप मुझे बताएं क्या लगता है आपको करेक्ट आंसर क्या होगा? हैवी हार्ट का मतलब क्या है? हैवी वजन हो जाना, obviously not. With joy and humour मन भारी हो जाएगा? नहीं। uh, शर्म से मन भारी होता है? नहीं। विद पेन एंड रिग्रेट, जब आपके मन में पछतावा रह जाता है तो आपका मन भारी हो जाता है जब तक आप उस पछतावे को बाहर नहीं निकालते। So correct answer is with pain and regret. क्या आपको ये वर्ड समझ आया? आपके साथ कई बार ऐसा हुआ होगा जब मान लो किसी के साथ आपने दुराचार किया, दुर्व्यवहार किया, परंतु सामने वाले ने बहुत अच्छा आचरण किया, आपको बहुत अच्छे से ट्रीट किया। जब आपको उसकी तरफ से बहुत अच्छा सा ट्रीटमेंट मिला तो आपने कहा कि मुझसे भूल हो गई, और जब तक आप उसके लिए कुछ बेहतर नहीं करते हैं तब तक आपके मन में क्या रहता है? पछतावा रहता है। That is with pain and regret. आगे बढ़ते हैं गाइस, इसी के साथ आपके पास यहां पर अगला इडियमेटिक एक्सप्रेशन है जो आप देख सकते हैं, cost a bomb. Cost a bomb means आपने किसी चीज की कीमत बॉम्ब के रूप में you know चुकाई है, यानी कोई बहुत भारी कीमत आपने चुकाई है। कॉस्ट बॉम्ब बेसिकली मींस, अ, कोई बहुत महंगी और भारी कीमत किसी चीज की चुकाना। To be very arrogant, obviously not. To be rich, no. To be stingy, no. To be very expensive is a cost a bomb. समझ आया सभी को? इजी था। आप इसे अगर इमेजिन करेंगे you can easily calculate what and how answer can be you know identified. अगला question guys, roll your shelves up. आप बताओ, जब आप किसी मित्र के घर पहुंचते हैं जहां उसके घर में कोई काम हो, या आप अगर कभी अपने किसी कजन या मित्र की बहन के शादी में कभी गए हो तो आपको पता है वहां पे काम करवाना पड़ता है। बस शेल्व अप करने का मतलब क्या है आप इमेजिन करके बताओ, what do you mean by the particular idiom roll your sleeves up.
गाइज चूज करिए और बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन के लिए। बहुत आसानी से आप कह सकते हैं रोल योर स्लीव्स अप का मतलब टू प्रिपेयर फॉर रेसलिंग नहीं, to make someone work for you कि कोई और आपके लिए काम करे नहीं, टू वर्क फॉर अदर्स अन्य के लिए काम करना नहीं, to prepare for hard work अब कठिन परिश्रम के लिए तैयार होना, that is basically roll your sleeves up. So guys मेरी आशा है आपको ये शब्द पूरी तरीके से समझ आया होगा। सो गाइज आई होप कि आपको ये सभी इडियम भली भांति समझ आए होंगे। एंड uh, कोई भी डाउट हो गाइज तो क्लास में आप uh, मुझसे पूछ सकते हैं। एंड कमेंट बॉक्स में आप अपने अच्छे प्यारे कमेंट्स देना, कैसा लगा आपको आज का ये सेशन मुझे ज़रूर बताना। एंड uh, फिलहाल गाइज, गाइज आज की क्लास को यहीं पे पॉज करता हूँ, अगली क्लास में आपसे फिर मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए have a great and fantastic academic journey, do well in the examination, work harder, work smartly. This is Online Benchers by Exampur and I am Nitin Mishra, and I will see you all in the next class. Thank you so much guys. Jai Hind, take care, bye bye.